नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है और आज बात करते हैं कैसे CET के नाम पे जो पिछली सरकार थी वो CET लेके आई थी, बड़ी सफाई से लेके आई थी। और उस टाइम जब CET आई थी उस टाइम तमाम वो बड़े बड़े वादे किए गए थे कि नहीं साहब CET आएगी, उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि हर साल आएगी और इसकी एल एक ही वैलिडिटी, एक साल तक वैलिडिटी रहेगी, जो इसमें पास नहीं होगा वो अगली CET की तैयारी करेगा। और जो इसमें जो टॉपर होंगे उनसे हम लेंगे, उससे क्या है कि दो दो पेपर नहीं होंगे, ज़्यादा बर्डन बार भी नहीं होगा, पेपर भी आउट नहीं होगा, और जो योग्य हैं वो इसमें चले जाएंगे। और जो CET पास कर लेगा पंद्रह गुना में या जो भी है, उसको अगर वो जॉब भी नहीं लगता है तो वो प्रीफरेंस दिखाएगा अपनी कि मेरे पास सर्टिफिकेट है और मैंने दो या तीन CET क्लियर किए, तो वो कोचिंगों में उनको वहाँ रोज़गार मिल जाएगा। बड़ी सफाई के साथ ये चीज़ पेश की गई और उसको आराम से मार्केट में उतारा गया, वो चल भी गई। बात करता हूँ मैं CET के बारे में, तमाम उन चीज़ों के बारे में जो इसके अंदर अभी चल रहा है और आगे भी ये चलता रहेगा जब तक इसमें सुधार नहीं होगा। तमाम वो जो चीज़ें हैं ना, इसमें जो कमियाँ हैं, बढ़िया है, कितनी क्या है, उसके बारे में 2022 में, 2023 के अंदर जनवरी के अंदर ये एग्ज़ाम लगती है और उसमें उस टाइम ये बताया गया था एक साल की वैलिडिटी रहेगी जब रिजल्ट आता है तब से। 2023 के अंदर आई, 2023 के अंदर कांग्रेस सरकार थी, मैं किसी सरकार को ब्लेम नहीं करा क्योंकि सबके सब एक ही है, कोई उसमें नहीं है। तो उसने कैसे 2023 पूरा निकाल दिया, पूरा निकाल दिया साहब, CET आ गई। अब इसमें तमाम भर्तियाँ उसी में होगी, ये होगी, एक भी वैकेंसी, एक भी एग्ज़ाम CET के थ्रू होने वाली थी, एक भी नहीं हुई। पूरी 2023 बड़ी सफाई के साथ निकाल दी गई, विदाउट CET, ना कोई एग्ज़ाम, कुछ भी नहीं करवाया। पूरी 2023 पूरी की पूरी खलास हो गई। अब जो वैकेंसी अब आई है, फिर जूनियर अकाउंटेंट का रिजल्ट जारी किया गया, उसके अंदर तमाम वो बहुत मतलब उस टाइम बहुत विरोध प्रदर्शन भी हुआ था, लोगों ने मांग भी रखी थी। उन्होंने मांग ये रखी थी कि आप ये बोल रहे हो कि ये एक साल तक रहेगा, पंद्रह गुना ही लेंगे अपन, तो वो क्यों नहीं लिया उसके टाइम, तो वो उसी के रिगार्डिंग था। आज जब CET का रिजल्ट आया है उसमें भी वही तमाम चीज़ें चल रही है। फिर बात कर रहे हैं अपन 2023 पूरी कंप्लीट कर दी उन्होंने बड़ी सफाई के साथ, पता भी नहीं चला। फिर बात करते हैं उन्होंने ये बोला कि एक साल की वैध रहेगी, ये क्या रहेगी, एक साल तक ही वैध रहेगी। जब एक साल तक वैध ही रहेगी, आपने कमेंटमेंट किया था उस टाइम पे, तो जो 2023 CET है वो तो अप्रैल 2024 के अंदर पूरी हो गई। अब उसके बाद में आप एग्ज़ाम ले रहे हो, जो CET twelfth plus tenth plus two वाली थी, रिजल्ट आया था मई के अंदर, तो 2024 मई में तो पूरी हो चुकी है। अगर इनको चैलेंज करने वाला हो ना कोर्ट के अंदर, तो इनकी बढ़िया हो सकती है जब आपने नोटिफिकेशन साहब लिख सकता है। जब आप तो अपने नियमों में संशोधन कर सकते हो अपने हिसाब से कि नहीं साहब हम और बढ़ा देंगे इसको, भाई आप ये क्यों नहीं बता रहे कि हम सक्षम लेने में सक्षम ही नहीं है CET अभी तक। हम ये क्यों बोल रहे हो कि हम इसकी एक वैलिडिटी थोड़े दिन और बढ़ा देंगे, तो इसकी इतनी बढ़ानी है तो और एक और इसी को 2024 पूरी कर दो, आप बीच में क्यों ले रहे हो।
मतलब यह है कि उनके उनके हिसाब से ही चलेगा सब कुछ। नहीं, हम कहे कि नहीं साहब ये सही है तो सही है, आप हम आप वो बोले गलत है तो गलत है। कि जब गलत तो गलत ही आपने एक साल के लिए बोला है कि एक साल तक वैलिडिटी रहेगी इसकी, तो फिर क्यों इसको आप बढ़ा रहे हो इसको? क्योंकि दूसरी लेने में सक्षम नहीं है, वो सोच विचार कर रहे हैं कि नहीं साहब हम ले नहीं ले, क्या करें, कुछ समझ में नहीं है, बाहर आके बता नहीं सकते और जो बाहर है आवाज़ उठा नहीं सकते, बोले तो किसको बोले। फिर है कि साहब हम टॉप पंद्रह गुना को लेंगे। शुरू में इन्होंने ये बताया टॉप, तो टॉप पंद्रह गुना कौन सा कॉन्सेप्ट आ गया, आप खुद ये सोच के देखो, आप टॉप पंद्रह का कैटेगरी पंद्रह गुना ले रहे हो, किस हिसाब से ले रहे हो? बच्चों को पता ही नहीं है स्टूडेंट्स को कि हम पास भी हैं या नहीं है। एक डेढ़ महीने पहले, डेढ़ महीने पहले या दो महीने पहले पता चलता है एग्जाम से कि हम पास हैं और हम फेल हैं साहब, हम एक नंबर से वो एग्ज़ाम भी नहीं दे पाए साहब, फिर वो मैं जो बैठना वो भी नहीं दे पाए, क्यों साहब? उसमें पंद्रह गुना का आपको कॉन्सेप्ट कितना सही लगता है, सब इससे परेशान है। आप सोच के देखो, अभी हॉस्टल वार्डन का रिजल्ट आया था, उसमें 221 गई थी कट ऑफ, अभी एलडीसी गई है 180 गई है 60 परसेंट, और उसकी गई है लगभग दो सौ तो सत्तर पिचहत्तर परसेंट हो गई। तो एक तो आप ये चीज़ देखो ना कि जो टॉपर हैं वही ज़्यादा वही घूम रहे हैं हर एग्जाम में, क्या उन्हीं के एक कुछ ही लोग जो टॉपर हैं, क्या टॉपर नहीं, सब टॉपर आ नहीं सकते, सबके सब 220 नंबर नहीं ला सकते, कुछ कम भी लाते हैं, कुछ और भी रहता है, तो फिर उनको क्यों उनके साथ ये हो रहा है? तो पंद्रह गुना कॉन्सेप्ट कभी भी सही नहीं है, लेकिन फिर भी यही नहीं साहब हम तो पंद्रह गुना टॉप करेंगे साहब, टॉप के जो पंद्रह, ऐसा ये प्री क्वालिफाई होता है। ये रेट में जैसे कर रखा है ना कि साठ परसेंट वाला कि साठ परसेंट ऊपर है वो उसके आगे देगा, तो उससे ये तो रहता है ना कि ठीक है मैं साठ परसेंट मेरे नहीं आ रहे हैं तो मैं आगे की तैयारी करूँगा। और अब इसमें अगर ऐसा होता है फिक्स, आप पचास रखो, चालीस रखो, साठ रखो, सत्तर रखो, कितनी परसेंट फिक्स रखो, लेकिन पता तो रहेगा ना कि मेरे दो एक सौ अस्सी नंबर आ रहे हैं साहब, साठ परसेंट वाला लेंगे, ठीक है मैं इसमें एलिजिबल हूँ, मैं आगे इसकी तैयारी कर रहा हूँ, मेरे एक सौ अठहत्तर ही है, मैं इसके एलिजिबल नहीं हूँ, ठीक है मैं आगे की तैयारी कर रहा हूँ, ठीक है आगे की सी टी। आप ये बोलते हो नहीं साहब पढ़ो पढ़ा हुआ व्यर्थ नहीं जाता है, आपकी बात मान ली मैंने कि नहीं साहब पढ़ा हुआ व्यर्थ नहीं जाता है, लेकिन एक चीज़ सोच के देखो, परसों रिजल्ट आया, पॉइंटों में रह गए, आस पास रह गए, वो तो क्वालिफाई है, उनका तो मानसिक रूप से टेंशन होती है, प्रताड़ित होते हैं, डिस्टर्ब होते हैं भयंकर तरीके से, बार बार एक ये आता है कि अरे यार छः साल बाद में एग्ज़ाम आई है एलडीसी की, और उसमें आप केवल क्वालिफाई के तौर पे आप बाहर कर देते हो इसको कि नहीं साहब आप बाहर हो, क्यों हो साहब आपके इतने नंबर नहीं है, आप पंद्रह गुना में नहीं आए आप, तो छः साल बाद में आ रही तो आप कम से कम मौका तो दो, आप मौका भी क्यों छीन रहे हो आप? ये चीज़ें ऐसी हैं जिनमें संशोधन किया जा सकता है, ऐसा नहीं है संशोधन करना कोई बड़ी बात नहीं है कि नहीं साहब कोई संविधान चेंज करना है, संशोधन ही करना है, नियमों में संशोधन आराम से हो सकता है। जब सी टी या तो सी टी हटा दो, हटाते नहीं हो तो आप सी टी के अंदर ऐसा कॉन्सेप्ट होना चाहिए जिससे पता रहे कि हाँ मैं इसके लिए योग्य हूँ, और हर साल हर साल होना चाहिए फिक्स कि नहीं साहब हर साल फिक्स है ये इस, तो इससे क्या होगा कि जो तैयारी कर रहा है हर साल गए, एक साल दो साल में अगर नहीं होता है, तीन साल में नहीं होता है, तो वो अलग अलग तरीके से फिर या अलग डायरेक्शन जाएगा। अपने साथ युवाओं के साथ दिक्कत यही है कि पाँच साल दस साल हम एक वैकेंसी पाँच साल बाद में आती है, फिर उसमें किसी तरह रहता है, तो फिर अगले दस साल पाँच साल बाद, तो दस साल तो अपन इसी वेट में इंतज़ार में निकाल देते हैं, आएगी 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 आएगी। ये होता है। अभी अपना जो भारत भारत है पिछड़ा हुआ क्यों है साहब? जो चीज़ फिक्स होनी चाहिए युवाओं के साथ वो फिक्स नहीं है साहब। अब आप बोलोगे नहीं साहब पढ़ने वालों सिलेक्शन होता है, पढ़ने वालों सिलेक्शन होता है, लेकिन पोस्ट है तो उसी हिसाब से आनी चाहिए, पोस्ट है उसी हिसाब से आनी नहीं साहब करो तैयारी करो तैयारी करो। तो एक होता है टाइम होता है फिक्स, आप पाँच साल दस साल छः साल तैयारी कर ली, ठीक है, नहीं हो रहा तो आगे जाओ। उसमें यह रहता है कि ठीक है यार मैंने तैयारी की, नहीं हुआ बाई चांस या कुछ भी हुआ हो, तो वो उसका कभी दुख या दर्द नहीं रहता है कि यार मैं और कर लेता। अभी क्या है कि चालीस साल एज भी है और वैकेंसी और आएगी, फिर थोड़ा इधर प्राइवेट काम करते हैं, फिर उधर चले जाते हैं, फिर वो करते हैं यार कर लेते हैं कर लेते हैं, फिर उधर करते हैं, ना तो इधर रहते हैं ना उधर रहते हैं। तो ये चीज़ तमाम सरकार की है, ये सोचना चाहिए इस चीज़ के बारे में। फिर है साहब कि बेरोजगारी आवाज़ कौन उठाए? अपने बेरोजगार संघ के अध्यक्ष थे पहले तो दस ग्यारह साल तक रहे थे उपेन्द्र यादव जी हैं, काफ़ी उनका नाम है, चर्चा। जब वो उन्होंने जो सम्मेलन किया था बेरोजगार युवा सम्मेलन 2022 के अंदर, तब उन्होंने ये 23 के अंदर किया था, हाँ, तो उन्होंने ये बोला था कि हम एक अध्यक्ष वो बरोजगार संघ बोर्ड की मांग करेंगे कि बोर्ड, और ये होना भी चाहिए, सही भी बात है। अपनी जो मांग है अपन किसके पास रखें जाके, ये बताओ। अभी हालत ये है अपनी जो भी है, अपन किसी एमएलए को बताएँ तो वो इतना ध्यान नहीं देता है। अगर कांग्रेस सरकार बीजेपी सरकार है तो कांग्रेस वाले बताते हैं, वो बोला आप उनको बताओ, उनको बताते हैं, ठीक है आपको आश्वासन देके भेज देते हैं। एक पर्टिकुलर कोई बोर्ड नहीं है इसका, क्योंकि पिछले बार जो जो भी जिस समाज ने या किसी भी ने सम्मेलन किया था उनको लगभग बोर्ड दिया गया था, अपने वाले को बोर्ड क्यों नहीं दिया गया? और ये बोर्ड होना भी चाहिए, पूरे भारत पूरे राज्य पूरे राज्य में है ये बेरोजगार, ऐसे पर्टिकुलर कोई एक नहीं है कि एक समुदाय के हैं, एक बोर्ड होना चाहिए था। जो मांग उठा रहे थे वो उन्होंने पार्टी ज्वाइन कर ली, बढ़िया बात है, खैर वो उनका कैरियर है, लेकिन आज तो वो जिस पार्टी में है उसी पार्टी की सरकार है, तो वो क्यों आज बोर्ड के वापस मांग क्यों नहीं कर रहे? वो बोर्ड की मांग की मांग करो, बोर्ड बनना चाहिए, डायरेक्ट उनके जाके अपन बात रख सकें, नहीं साहब ऐसा हुआ है आप ये करो। किसी मंत्री के पास जाने की जरूरत ही नहीं पड़े कि यार उसके मंत्री या विधायक के पास उसको लेटर लिखो, उसको लेटर लिखो, युवाओं की आवाज़ वो उठाता है वो उठा, जो बोर्ड होगा डायरेक्ट तो उसी के पास जाके जाएंगे ना अपन, और मंत्री साहब बताएंगे साहब ऐसे ऐसे चल रहा है आप ये करो, वो संसद में विधानसभा में अपनी मांग उठाएगा, अपना पक्ष रखेगा वो। लेकिन ऐसा ऐसा भी नहीं है सिस्टम।
तो उपेन्द्र यादव जी हैं, उनसे यही आग्रह है कि आप जब इधर छात्र हित में थे, आज भी आप छात्र हित में हो, ऐसा नहीं है कभी जब भी आप मौका मिला, लेकिन आज जिस पार्टी ने आपको ज्वाइन किया आप उसी पार्टी की सरकार है, तो आप उससे आपको आग्रह करना चाहिए और बोलना चाहिए कि आप नहीं साहब, आप बोर्ड का के लिए मांग कर रहे थे तो ये सबके हित में है। ये ऐसे नहीं है कि आप उधर पार्टी चेंज पार्टी ज्वाइन कर ली, आपका ये निजी है विचार और सबका अलग अलग फ्यूचर होता है, लेकिन एक जो राजनेता होता है उसका काम ये होता है कि जनता के लिए कार्य करना। तो आप स्टूडेंट्स के कार्य पहले भी कर रहे थे, अब आपसे यही है कि आप आग्रह कीजिए और जो बेरोजगार संघ बोर्ड है उसका एक मंत्री होना चाहिए और संसद में अपने जो विधानसभा है उसमें डायरेक्ट वो अपने बात रख सके कि हाँ साहब युवाओं के साथ ऐसा हो रहा है और ऐसे भी चल रहा है, ये चीज़ होनी चाहिए, लेकिन नहीं साहब। फिर बात करते हैं अध्यक्ष साहब अभी जो हैं आलोक राय सर हैं, बहुत बढ़िया भी हैं और हर चीज़ पे एक्टिव भी हैं, एक्शन भी कर रहे हैं, बहुत बढ़िया बात है। ट्विटर के माध्यम से उन्होंने बहुत बढ़िया काम कर रखा है, मैं ये मानता हूँ, क्योंकि पहले ये था कि पहले नेताओं के छात्र नेताओं के पास जाना पड़ता था, फिर वो बोलते थे कि भीड़ आने दो फिर हम चलेंगे, भीड़ आएगी नहीं है कोई गारंटी थोड़ी है, मैं मेरी गारंटी ले सकता हूँ वहाँ जाऊँगा, मैं और को कैसे ले जा सकता हूँ, बोल बोल ही सकता हूँ आएगी नहीं है वो उनकी गारंटी। पाँच दस आए, अरे यार भीड़ नहीं है, कैसे काम होगा तुम्हारा, अरे अंदर तो बात आप ही रखोगे, लेकिन साहब उनको भीड़ चाहिए। तो उन्होंने ट्विटर के माध्यम से ये किया कि जो भी अपन सवाल पूछते हैं ना डायरेक्ट उनके पास जाता है और वो रिप्लाई कर देते हैं, तो उनसे संतुष्ट हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए छोटे मोटे सवाल यही होते हैं, रिजल्ट कब आ रहा है, एग्जाम कब होगा, आगे क्या प्रोसेस है, वो तो डायरेक्ट रिप्लाई कर देते हैं। इससे क्या होता है कि उनसे अपन को जाना नहीं पड़ता है, वो ये चीज़ है। तो ये एक चीज़ और इनको कहना चाहूँगा कि आप इतना कुछ कर रहे हो तो सीईटी के अंदर एक क्राइटेरिया फिक्स कीजिए सर, आप क्राइटेरिया फिक्स होगा तभी ही काम होगा। आप आपके हाथ में है ये, आप इसकी चर्चा आगे रख सकते हो। अभी इतना, क्योंकि नियमों में संशोधन करना ये सब सरकार के हाथ में, बोर्ड के हाथ में, कार्मिक विभाग उनके हाथ में होता है। एक चीज़ सोच के देखना ये चीज़ कि कहाँ तक सही है ये पंद्रह गुना कॉन्सेप्ट है कहाँ तक सही। हरियाणा में किया था वो वहाँ फेल हो गया वो सीईटी। कुछ चीज़ें वैसे कागज़ों में वैसे ही बढ़िया लगती है, जब धरातल पे रियल धरातल पर तब उनमें जो कमियाँ आती हैं तब उन पे पता चलता है कि हाँ साहब इसमें ये कमियाँ है, ये है। एक साल के लिए बोला था, आज दो साल होने वाले हैं, अभी तक पेपर नहीं हुआ। तो जो चीज़ बोली है उस पर आप रहो। अब आपकी मजबूरी क्या है वो आप सरकार को आगे बताओ, या जो चीज़ें हैं उसको आप समझते हो, एक स्टूडेंट की लाइफ आप बड़े अच्छे तरीके से समझते हो, आप प्रॉब्लम को देखते हो। आज जो एल डी से जैसे रिजल्ट आए हैं तो कई जो तैयारी कर रहे थे ऐसे टूट चुके हैं कि यार क्या तैयारी करें सारे, जो भी कर रहे थे तैयारी भी कर रहे थे, नहीं साहब क्या करें मन ही नहीं करता। तो उन चीज़ों को समझिए आप, एक क्राइटेरिया फिक्स हो ना तो ये लगता है कि ठीक है यार अपने इतना पढ़ लिया नहीं हुआ, इतने नंबर आ रहे थे अपने एक नंबर पीछे थे, ठीक है नहीं हुआ, आगे तैयारी कर रहे हैं। ऐसे तो नहीं है ना कि यार कर रहे हैं कि दो महीने पहले पता चल रहा है आपको कि नहीं साहब आप तो सी टी में पास नहीं हो। बड़ी हताशा बड़ी निराशा होती है, प्राइवेट जॉब भी करना तमाम वो चीज़ें होती है चीज़। तो सर से यही निवेदन है मेरा कि आप जो नियम है कॉन्सेप्ट है आप पंद्रह गुना वाला वो बिल्कुल गलत है, बिल्कुल ही गलत है। आप कहाँ तक गए आप बताओ, दो सौ एक में दो सौ इक्कीस गई है, एक में एक सौ अस्सी गई है, जूनियर अकाउंटेंट में एक सौ चौवन गई थी। आप बोले पोस्ट के हिसाब से तो पोस्ट के हिसाब से तो है, लेकिन जो टॉपर हैं वो तो एक कॉमन घूम रहे हैं। ये जो पंद्रह गुना कॉन्सेप्ट था ना, आपको याद हो तो एनटीपीसी एग्जाम हुई थी 2019 के अंदर, उसका रिजल्ट आया था एक बार, पता हो तो आप। तो उस टाइम पे उन्होंने यही कॉन्सेप्ट लग, लगाया था। तो उस टाइम लड़के थे स्टूडेंट, वो सड़कों पे आ गए थे पटना पे, इतना ज़बरदस्त आंदोलन किया था, ज़बरदस्त आंदोलन किया था कि जो मंत्री, रेलवे मंत्री है अश्विनी वैष्णव, वो खुद आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बोला था कि आप जो चाहोगे हम वो ऐसा करने को तैयार है। फिर उन्होंने ये बोला कि आप जो टॉपर्स को ले रहे हो ना वो मत करो। उसमें उन्होंने क्या है कि अलग अलग पोस्टें थी पाँच, तो जो जो पाँच सौ है ना, एक ही लड़का पाँच में पास हो रहा है। उन्होंने बोला कि जो जिस जिसमें हो गया उसको रहने तो फिर अलग लो। फिर ऐसे किया उन्होंने, उधर ज़बरदस्त वो मुद्दा भी उठा था ट्विटर पे, इतना ट्रेंड चला ज़बरदस्त, पूरे भारत एक साथ हो गया था उसमें स्टूडेंट। और शाम तक तो अश्विनी जो मंत्री थे वो खुद सामने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि नहीं साहब जो आप बोलोगे वैसा, और वैसा ही हुआ। फिर उन्होंने नियम संशोधन किया, जो कट ऑफ सत्तर गई थी वो बावन के आसपास आ गई। उसमें भाई लेना तो वही था, पोस्ट है वही है, पैंतीस हज़ार लेना था पैंतीस हज़ार लिए, लेकिन मौका तो ज़्यादा मिला उनको, कम से कम जो तैयारी कर रहे थे उनको मौका तो मिला, उन्होंने मेंस दिया तो सही, अनुभव तो लिया। तो वही चीज़ इसमें हो रही है, आप टॉपर को एक ही टॉपर ही टॉपर घूम रहे हैं, उसके अंदर जो टॉपर हैं वही। तो ये कहना मतलब ये है कि एक फिक्स क्राइटेरिया होगा तो उससे ये रहेगा कि नहीं ठीक है साहब, जैसे पचास परसेंट है, चालीस है, साठ है, सत्तर है, जितनी भी आप रखना चाहो उतनी रहो, तो उसी हिसाब से तैयारी करेगा, उसी हिसाब से पेपर बनेगा, तो उससे ये तो रहेगा नहीं ठीक है साहब। आप ये बोलोगे नहीं साहब साठ परसेंट रख दिया और पेपर हार्ड हो गया तो कम हो गया, वो हमारी जिम्मेदारी है। वो वो आप हार्ड पेपर बनाओ, कुछ भी बनाओगे तो वो उसके लिए आपको नहीं बोलेंगे साहब पंद्रह वाला गुना ठीक था। तो ये चीज़ है। तो ये अध्यक्ष साहब से निवेदन है कि आप इस चीज़ पे ज़रूर संज्ञान लें। बाकी आप इस चीज़ से सहमत हो तो उन तक ये वीडियो पहुंचना चाहिए कि नहीं साहब ये चीज़ें ऐसे होनी चाहिए। फिर एक ये है कि ये बताए थे कि फिक्स प्रतिशत होना चाहिए, मतलब चालीस रख दो, पचास रख दो, जितने भी आप एनालिसिस करके और फिर आप ये रख सकते हो कि साहब इतनी हमने ओबीसी जनरल ईडब्ल्यूसी की इतनी रखी है, बाकी एस सी एस टी की उससे कम जो हर एग्जाम में सभी में रखते हैं पाँच परसेंट दो परसेंट जो भी आप रखते हो पाँच परसेंट वो उससे कम है और बस ठीक है। जो इससे ऊपर होएगा रहेगा वो इसमें काम आगे की तैयारी करेगा, वो जो इसमें नंबर कम आ रहे हैं तो अगली सी की तैयारी, सी का ये भी स्कोर कार्ड है आप तो आप शुरू में इसका कॉन्सेप्ट सही था कि नहीं साहब, आप इसमें बता सकते हो कि ये सी टी को है, मैंने इतनी बार क्लियर किया, मेरे इतने नंबर आ रहे थे लेकिन मैं फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो वो एक अनुभव प्रमाण पत्र होता है, उससे जो कोचिंग है इनमें जॉब थोड़ी आसान रहता है। ऐसे डायरेक्ट अपन किसी काम के लिए जाते हैं तो अनुभव मांगते हैं, अनुभव है नहीं तो वो सी टी कार्ड वो है जो आपके पास नॉलेज है वो बोलता है, तो वो इसके लिए ये रहेगा। अब बात करते हैं एक चीज़ और, इसमें नियम संशोधन ये भी हो सकता है कि जैसे किसी भी वैकेंसी पोस्ट है पाँच हज़ार है, और पाँच छः साल बाद में आती है, ठीक। तो इससे बढ़िया ये हो सकता है कि पाँच साल है ना, पाँच हज़ार पोस्ट है ना, पाँच हज़ार पोस्टों को आप हज़ार हज़ार बांट दो, हर एक साल हज़ार ले आओ, फिर अगले एक साल हज़ार ले आओ, सीटी हो ही रही है। तो पाँच साल की बजाय आप पाँच एक साथ लेके आ रहे हो तो एक एक हज़ार हर साल लेके आओ ना, उससे युवा क्या है, जो भी साथी तैयारी कर रहे हैं वो इधर उधर नहीं हो साहब, इसमें नहीं हो तो अगले में हो जाएगा। अब ये कहो कि पाँच साल तक लगा वेट कर रहे हैं, टूट जाते हैं पूरी तरह से। ऐसे क्या होता है, एक चीज़ ये भी है कि एक दी, दो दी, तीन दी लगातार आ रही है कि जैसे आई बी पी एस है, हर साल ले रही है साहब, फिक्स उससे सीटें कम भी हो रही है लेकिन हर साल आ रही है। और उसमें ये रहता है यार इसमें नहीं हो तो अगले में हो जाएगा, अगले में तो फिर चार या पाँच साल लगातार देता है और फिर ये लगता है यार हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो यार चलो ठीक है, अनुभव आ गया, अपने तैयारी भी ये कर ली और अब अपन पढ़ा भी सकते हैं और भी कुछ कर सकते हैं। अब इसमें क्या होता है साहब, पाँच साल हो गए, छः साल हो गए, वैकेंसी आएगी और आएगी तो वो एक साथ आएगी, फिर उसमें कई चीज़ें हो जाती है। इससे बढ़िया ये है ना टुकड़ों के अंदर अभी जैसे एल डी सी आई, एल डी सी चार बयालीस सौ पोस्ट है, तो बयालीस सौ तो आप चार टुकड़ों में बांट दो, आप तीन टुकड़ों में बांट दो साहब। हर हर एक साल या डेढ़ डेढ़ या दो साल से लिया आप, दो साल जैसे दो साल पूरे हुए एल डी सी आ गई साहब, फिक्स पैटर्न है, ये लोग उसमें लग गए साहब, इधर उधर ये, ये तो नहीं होगा। आज आप चीज़ें देख रहे हो कि चीज़ें इतने जो हर जो भी गलत कार्य हैं वो भी ज़्यादा बढ़ रहे हैं। क्यों बढ़ रहे हैं साहब? इसी वजह से बढ़ रहे हैं साहब। तैयारी करते हैं, शौक इतने ज़्यादा हो गए, उनको पूरा करने के लिए क्या किया जाए, तो वो ये इधर उधर फिर करते हैं साहब, दिमाग ख़राब हो जाता है, फिर नशे की लत लगना, ये चीज़ें होती है। तो ये चीज़ें तमाम मैं समझता हूँ इसी की वजह से है ये कि एक दूसरे को देख के फिर ये या ठीक है यार अपना दिमाग ख़राब हो रहा है, अपन थोड़ा रिलैक्स ये कर लेते हैं, नशा होता है, ये चीज़ें तमाम वो चीज़ें हो रही है। तो सभी से निवेदन यही है मेरा कि ये चीज़ें जो भी देख रहे हो आप, तो ये चीज़ें पहुंचनी चाहिए और आपको भी जागरूक होना चाहिए कि नहीं यार ये चीज़ गलत है, तो गलत होगी गलत। और एक चीज़ और है इसमें कि जैसे ही सरकार ने बन जो अभी बीजेपी सरकार आई है, इसने आते ही फरवरी के अंदर सत्तर हज़ार वैकेंसी घोषणा की थी। वो घोषणा करते ही <laughs> बोला था कि हम सत्तर हज़ार युवाओं के साथ है, ये है, ये है। अभी तक सत्तर हज़ार का कोई पता नहीं है कहाँ पर है क्या है, लेकिन वैसे अखबारों में आ रहा है। और एक चीज़ और है, ये चीज़ समझ में मेरे ये नहीं आती है कि आप किसी भी कार्य के लिए पहले जो पिछले जो गवर्नमेंट थी उसको क्यों ब्लेम कर रहे हो आप? वो वो सही नहीं थी, उसको रिजेक्ट कर दिया। अब आपको मौका दिया तो आप वो काम करो ना। कोई भी कार्य होता है, अभी जैसे बिजली कटौती चल रही थी तो बिजली कटौती उन्होंने पूछा तो यही बोला कि साहब पिछली सरकार ने क्या क्या किया कि जो पड़ोसी राज्य हैं उनको ज़्यादा बिजली दे दी और अब अपने पास कमी हो गई पिछली सरकार ने। अभी जो गर्मी का टाइम चल रहा है उसके लिए कांग्रेस जिम्मेदार है। क्यों है साहब? कांग्रेस ने पाँच साल में बहुत पेड़ काटे, नए पेड़ लगाए नहीं, इसलिए गर्मी आ रही है। ये कोई कॉन्सेप्ट होगा क्या आपका? नहीं साहब, बीजेपी बीजेपी ये कांग्रेस बीजेपी राजस्थान में सीटें कम आई है साहब लोकसभा के अंदर, ग्यारह सीट कम क्यों है? उसके लिए कांग्रेस जिम्मेदार है। क्यों साहब, कैसे? तो कांग्रेस इसलिए जिम्मेदार है कि साहब उसने ज़्यादा प्रचार किया, हर छोटे छोटे फील्ड पे जाके अपनी बात रखी, उनके जो मुद्दे थे, ये जो रोज़गार का था, महंगाई था, तमाम वो चीज़ें उन्होंने रख दी। और साहब आपने क्या किया साहब, हम तो उन्हीं की बुराई करके रहने लगे, करने लग गए कि पिछली सरकार ने ये किया था, मोदी जी ऐसे किए थे, तीन सौ सत्तर अठाई थी, ये किया। तो तीन सौ सत्तर तो अठाई सबको ही पता है, किसी को पूछ लो आप, आधी रात को भी किसी को पूछोगे नींदों में तो वही ये बोलेगा साहब मोदी ने हटाई थी। तो उसको बार बार आप रिपीट करके काम नहीं चलेगा ये। आप सत्ता में हो, आप क्या कर रहे हो ये बताओ। पुरानी चीज़ों को कोसोगे तो वो चीज़ें आप पर ही भारी होती है। आपने देख लिया इसका रिजल्ट, आपने बहुत कोसा इस चीज़ को कि साहब उसने ये किया था, कांग्रेस ने ये किया था, कांग्रेस ने ये किया था। कांग्रेस ने अपने ज़मीनी लेवल पर अपने आप को इतना सुधारा है कि 25 में से 11 सीटें लिए ही, जो दो साल तक, दो बार दस साल तक बिल्कुल शून्य थी। ये होती है काम करने का तरीका। बुराई उन्होंने भी की है, लेकिन उन्होंने बुराई, जो बुराई की उन्होंने इतना नहीं सुना। जो सत्ता में जो बुराई करता है ना दूसरी पार्टी की या किसी भी दूसरे, उस पर ज़्यादा ध्यान देते हैं और उसको ये नोटिस करते हैं कि यार ये आया किस लिए था, बुराई करने के लिए या काम करने के लिए। बुराई करने के लिए वो लोग भी बहुत थे, आप क्यों आए हो फिर? तो ये चीज़ें होती है, तो इस चीज़ पे काम करना चाहिए, नहीं कि आप उन पे हर चीज़ में कोस रहे हो। नहीं साहब, अभी रात का मैच देख लो साहब, इंडिया जीत गई, छः रन से जीती थी, उसमें भी साहब कांग्रेस का हाथ है। तो ये तमाम चीज़ें ऐसी नहीं होनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि इसके, इससे ऊपर की राजनीति होनी चाहिए। विजन ये होना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं, ये कर रहे हैं साहब, उसका याद ही मत करो आप, नहीं तो पाँच साल कब निकल जाएंगे पता ही नहीं चलेगा। एक साल तो होने वाला है, चार साल और बचे हैं, आप एक साल तो बुराई में निकाल दी, आगे अगर ऐसे करोगे तो पाँच साल कब निकल जाएगा पता भी नहीं चलेगा। और वो तैयार है फिर रिपीटेशन। ठीक है साथियों, बाकी वीडियो सही लगा हो आपको और तो आप ज़रूर अपने साथियों के साथ शेयर ज़रूर करें इसको, और ये चीज़ बताएं कि नहीं यार ऐसा नहीं होना चाहिए, और ये चीज़ तमाम इन चीज़ों के नज़र होनी चाहिए आप सबकी भी। तो ये था जो एल डी सी आया रिजल्ट, उसके बाद में काफ़ी चीज़ें आ रही थी सामने, तो वो मैंने आपको बताने की कोशिश की है। ये चीज़ें कमियाँ हैं, इनको दूर करने के लिए खुद को अपने को मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है, मिलते हैं वीडियो में नेक्स्ट वीडियो में। आज और अभी के लिए इतना ही। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।